अब मैं आपको मैथ के बारे में पढ़ाऊंगी, मैथ सब्जेक्ट का, जिसमें कि सबसे पहले स्टार्टिंग में हमारा क्या है, बिग एंड स्मॉल। सबसे पहले हम जानेंगे बिग मीन्स क्या होता है और स्मॉल मीन्स क्या होता है। बिग मीन्स होता है बड़ा और स्मॉल मीन्स होता है छोटा। Tick the big and cross the small ones, यानी कि हमें क्या करना है, इसमें जो बिग है उसमें हमको टिक करना है और स्मॉल जो है उसमें क्या करना है, हमें क्रॉस करना है। इस तरह से देखिए ये क्रॉस हो गया और टिक मीन्स बिग मीन्स हो गया बड़ा, इसमें हमको क्या करना है, टिक करना है। उसी तरह से इसमें भी है, ये बिग है तो इसमें हमें टिक करना है और स्मॉल में क्रॉस करना है। ये यहाँ पे भी ये क्या है, बिग है तो बिग को हमें टिक करना है, स्मॉल को क्रॉस करना है। सेम यही प्रोसेस है नेक्स्ट में। जैसे कि अब हम आते हैं short and tall. Short means होता है छोटा और टॉल मीन्स होता है लंबा। ओके, जिस तरह की यहाँ दिखाया गया है, tick the tall and cross the short object. ये क्या है, ये है हमारा शॉर्ट। शॉर्ट मीन्स होता है छोटा, इसको क्या करना है, हमें क्रॉस करना है इस तरह से। और टॉल मीन्स लंबा, ये लंबी बिल्डिंग है इसीलिए इसमें हम क्या करेंगे, टिक करेंगे। उसी तरह ये टू बॉटल्स बने हुए हैं पिक्चर में, एक है शॉर्ट और एक है टॉल। तो जो शॉर्ट है उसको हमें क्रॉस करना है और जो लॉन्ग है, टॉल है, उसको हमें क्या करना है, जो लंबा है उसको टिक करना है। इसी तरह से सभी को इस तरह से बना लेना है। शॉर्ट क्रॉस कर देना है और जो हमारा टॉल है, लंबा है, उसको क्या करना है, टिक कर देना है। इसी तरह से हम आते हैं thick and thin. Thick means होता है मोटा और थिन मीन्स होता है पतला। उसी तरह यहाँ पे ये लकड़ी का दिया हुआ है पिक्चर, जो लकड़ी का टुकड़ा है इसमें क्या है, एक हमारा पतला है और एक है मोटा है। इसमें क्या करना है, tick the thick and cross the thin object. Tick the thick, thick means होता है, हमने जैसे बताया आपको, मोटा जो होता है चौड़ा, उसको क्या करना है, हमें टिक करना है। और क्रॉस किसे करना है हमें, थिन यानी कि पतला, उसको हमें इस तरह से क्रॉस कर देना। उसी तरह से ये पिन दिया हुआ है किल, इसमें भी हमें वही करना है कि जो थिक है उसको हमें क्या करना है, टिक करना है, और जो थिन है हमारा पतला उसको क्रॉस कर देना। उसी तरह से ये स्नैक बना हुआ है, स्नैक को भी इसी तरह से करना हमें, जो थिक है उसको हमें टिक कर कर साइन करना देना है और जिस तरह से ये आपका थिन है पतला उसको हमें क्रॉस कर देना है। ब्रश है, एक है थिन जो कि पतला है आपका, उसको क्रॉस कर देंगे, और जो कि हमारा जो क्या है ब्रश एक चौड़ा है मोटा, उसको क्या कर देंगे हम लोग, टिक कर देंगे।
उसी तरह से heavy and light heavy means होता है कोई भी चीज़ वस्तु जो कि भारी होती है और लाइट मीन्स होता है हमारा हल्का। जैसे कि हम वाटरमेलन ये क्या हो गया? ये बड़ा होता है और ये क्या होता है? वज़न में ज़्यादा होता है। तो ये क्या हो गया? हैवी इसको हम हैवी कहेंगे। और एक एप्पल है। एप्पल क्या हो गया? ये तो इसके मुकाबले ये तो छोटा हुआ ना तो ये क्या हो गया? ये लाइट मीन्स हल्का। तो इसी तरह से हम इसको भी वही करेंगे, जैसे tick the heavy and cross the light object. Heavy जैसे कि बुक क्या है और ये हैवी हो गई, और ये क्या है आपका पेपर जो कि फोल्ड किया हुआ है, ये हो गया आपकी लाइट मीन्स हल्का। तो जो हैवी है बुक उसको हम लोग क्या करेंगे? टिक कर देंगे। और जो लाइट है, जो पेपर का फोल्ड किया हुआ है, उसको हम लोग क्रॉस कर देंगे। उसी तरह से ये पिक्चर बना हुआ है, एक है आपका कैट और एक एलिफेंट है। अब कैट जो है वो तो बहुत छोटी सी हुई होती है और ये हल्की होती है। उसी तरह से ये उसके देखेंगे इसके मुकाबले में तो ये जो एलिफेंट है ये क्या हो गया, बहुत हैवी हो गया, जो कि बहुत ही बड़ा जानवर होता है, एनिमल्स जो कि बड़ा लंबा चौड़ा होता है। तो इस, इसके मुकाबले क्या हुआ, ये हैवी यानी कि ज़्यादा भारी वजनदार हो गया। तो ये इसको क्या करेंगे हम, जो लाइट है, जो कैट है, उसको हम क्रॉस कर देंगे और जो एलिफेंट है हमारा उसको हम टिक कर देंगे। उसी तरह से ये दो बने हुए हैं बॉक्सेस जो कि हमारे बॉक्स है, इसको देखिए, इसको हमें क्या करना है, ये जो गिफ्ट है, एक क्या है हैवी गिफ्ट है और एक हमारा लाइट गिफ्ट है। जो हैवी गिफ्ट है उसको हम क्या कर देंगे, टिक करेंगे, और जो लाइट है उसको हम क्रॉस कर देंगे। उसी तरह से ये एक क्या है, पेन की नीब है और एक है पेंसिल। तो ये पे, पेन की जो हो गई नीब, ये क्या हो गई हमारी हैवी, जो कि भारी हुई, और ये जो लाइट हो गई हमारी, ये पेंसिल जो है छोटी सी है, ये क्या हो गई लाइट यानी कि हल्की। तो जो हैवी है उसको हम टिक कर देंगे और जो लाइट है उसको हम क्रॉस कर देंगे। इसी तरह से हमको फर्स्ट चैप्टर में इसको करना है, हैवी एंड लाइट जो कि दिया हुआ है यहाँ पे, और थिन एंड थिन और शॉर्ट एंड टॉल और बिग एंड स्मॉल, ये हमारा फर्स्ट चैप्टर में ये हमको करना है। ओके, इसके अकॉर्डिंग आप किसी तरह से पिक्चर भी ड्रॉ कर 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 सकते हैं, जिस तरह की यहाँ पे दिया भी हुआ है। आप फ्रॉक का भी पिक्चर ड्रॉ कर सकते हैं, बना के खुद से बनाइए। जिस तरह की पिक्चर ड्रॉ कीजिए, एक बनाइए बिग बिग फ्रॉक बनाइए यानी कि मेढक, और एक बनाइए आप स्मॉल फ्रॉक यानी छोटा। उस तरह से यहाँ पे आप एक सर्कल कीजिए या फिर इस तरह से आप इसको बनाइए स्क्वायर, उसमें आप इसको टिक कीजिए। जो कि बिग है, बड़ा है, उसमें आप टिक कर लगाइए चिन्ह, और जो कि क्रॉस यानी कि जो छोटा है, उस स्मॉल है, उसमें हमको क्रॉस का लगाना है।
तो इस तरह से आपको ये करना है। ये हमारा फर्स्ट चैप्टर हुआ। ओके बच्चों, इस तरह से आपको लर्न भी करना है कि बिग मीन्स क्या होता है। बिग मीन्स होता है बड़ा, स्मॉल मीन्स होता है छोटा, और शॉर्ट टॉल यानी कि शॉर्ट मीन्स हो गया छोटा, टॉल मीन्स हो गया लंबा, और थिक मीन्स हो गया आपका चौड़ा, और थिन मीन्स हो गया पतला, मोटा भी जिसे हम कह सकते हैं। Heavy and light, heavy means हो गया आपका भारी, कोई भी चीज़ वस्तु जैसे कि वजन में ज़्यादा होती वो उसे हम लोग कहते हैं हैवी, और ये हो गया आपका लाइट यानी कि हल्का। ओके बच्चों, आ गए आपको समझ में किस तरह से हमें करना है। आप इसके पिक्चर भी ड्रॉ कीजिए, आपको जो अच्छा लगे सुटेबल लगे पिक्चर आप उसको बनाइए, उसको कलर कीजिए और उसको आप क्रॉस कीजिए, जो क्रॉस दिया हुआ है उसको क्रॉस कीजिए जहाँ क्रॉस करना है, और जहाँ पे हमको टिक करना है वहाँ पे टिक कीजिए। Okay, thank you.